वह कभी बिर्च नहीं बनता आपने जो उत्रात हिकारी घोशित किया किसी अति पिछरे और दलित के बच्चों को उस विधायक को उस परिवार से क्यों नहीं घोशित किया हिम्मत है तो अति पिछरा को आप मुख मंत्री उप मुख मंत्री के पद पर बैठाने का आप संखना करिए तो उसके कुछी दिनों बाद नितिश कुमार ने इसका इलान किया कि 25 में तिजस्वी आदब ही जो है वो उनके उत्राधिकारी होंगे यानि कि उनके चेहरे पर चुनाव रड़ा जाएगा साल 25 में अगस्ता समय पर बिहार में धानसभा के चुनाव होते हैं तो भी नितिश कुमार को उनके ही सामने जो है एक तरीके से घेर लिया विजय सनहा सदन में आर्थिक सर्विच्चन रिपोर्ट पर चर्चा के दौरान जो है अपनी बात रखते हुए कहते नजर आएं कि नितिश कुमार इस बात का इलान कीजिए कि अति पिछड़ा समाज से ह कि कोई मुख्यमंत्री या उपमुख्यमंत्री होगा तो जस्वी आदब जो है उनको आपने उत्रदिकारी बना दिया है आप सब के हिंस्तदारी की बात कर रहे हैं तो एलान क्यों नहीं कर रहे हैं कि बिहार में जो अगला मुख्यमंत्री होगा वो अतिपिछड़ा समाज का होगा उपमुख्यमेंटरी भी उसी समाज का होगा यह जो है विजय सिन्हा के अटेवे नज़रा है इस पूरे मामले पर जब विजय सिन्हा अपनी बात करें तो तो तेजस्वी आदब नितीश कुमार जो है आपस में तरीके से कहें कि उनकी बात को सुनते नज़रा है हाल के अंदर में विजय सिन्हाने किस तरीके सिस्वी आदब के उत्राधिकारी बना जाने के मामले पर सवाल खड़े किये हैं सुनवाते हैं आप सोर गूल करिएगा महोदय मैं एक चीजार कहता हूं महोदय जो ढोल पीट रहे हैं मानिये मुकमंत्री जी जो पौधे समाल कर र लखे जाते हैं वह कभी बिर्च नहीं बनता आपने जो उत्राधिकारी घोसित किया किसी अति पिछरे और दलित के बच्चों को उस विधायक को उस परिवार से क्यों नहीं घोसित किया हिम्मत है तो अति पिछरा को आप मुकमंत्री मुकमंत्री के पदपर बैठाने का हमने तुकमंत्री ध कर बनाया हमने नेता परतीपक्ष हरी साहनी को बनाया इन शारी को रटो के बाद आपकी पुष्तिकां में उत-देश नाम का कोई चीज नहीं है हाब आपके माधनम से सदन का सरकार का उतश भी जन चाहता हूं कहना चाहूंगा म झाल झाल